Good morning student, SSD school की तरफ से ऑनलाइन स्टडी में आप सबका स्वागत है। कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ अच्छे होंगे, पढ़ाई लिखाई अच्छी होती होगी। तो विद्यार्थियों, आज से हम लोग थोड़ा-थोड़ा काम को आगे बढ़ाते हैं। घर पे रहकर ही लॉकडाउन का फॉलो करते हुए थोड़ा पढ़ाई को भी आगे जारी रखते हैं। आज से लगभग हर दिन आपको मैथ्स के वीडियोस मिल जाया करेंगे, आप उन्हें देखिए, समझिए और लगाने की कोशिश कीजिएगा। अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है तो उसको शेयर करें, दोबारा से आपके प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाएगा। जैसा कि आप देख रहे हैं, हमने एक्सरसाइज वन का लिया है। तीन सवाल हमने डाले हैं, पहला, दूसरा और तीसरा। तीनों एक ही जैसे हैं। तीनों क्या, इसमें जितने भी सवाल हैं सारे एक जैसे हैं। आज हमें तीन सवालों को करते हैं, इसके बाद कल आपको दो और वीडियोस मिल जाएंगे जो इसमें बाकी रहेंगे। तो पहले देखते हैं, यूक्लिड के प्रमेय का प्रयोग करते हुए हमें एच सी एफ पता करना है। किसका? यूक्लिड थ्योरम का यूज़ करते हुए एच सी एफ पता करना है। किसका किसका? 135 और 225 का। एक सौ छियानवे है और अड़तीस दो सौ बीस है, आठ सौ सड़सठ है और दो सौ पचपन है। तीनों ही सेम है, ये कोई नया सवाल नहीं है। ये सवाल हम लोगों ने चौथी क्लास में किया था, पांचवी में भी किया था, भाग विधि द्वारा एच सी एफ पता करना। तो आज वही दोबारा से करते हैं। तो आइए देखते हैं। तो जो दो रकमें हैं 135 और 225, तो 225 को हम 135 से, यानी कि बड़ी रकम को छोटी रकम से डिवाइड करेंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं 225 अंदर लेना है और 135 को बाहर रखना है। अब जानते हो भाग देने में आपको टेबल पढ़ना होता है, तो 135 का टेबल तो पढ़ नहीं सकते, तो ये 100 माने 100 है। दो बार में 200 तो हो जाएगा, लेकिन 35 दूना 70 हो जाएगा, 270 हो जाएगा, इसलिए एक बार जाएगा तो 135 एक कम कितना बन जाएगा, 135 बन जाएगा। अब घटाने की प्रोसेस होता है, घटा के नीचे लिखा जाता है तो घटा लेते हैं। पाँच में पाँच निकल जाता है तो जीरो बचता है। यहाँ पे जाएगा नहीं, यहाँ से एक उधार लाते हो, जो कैरी कहते हो, जो भी कुछ कहते होगे, बारह बन जाएगा।
बारह में से तीन गए कितना आएगा, नौ आएगा, नाइन, और यहाँ कुछ नहीं आएगा। अगर हमारे पास और इसके आगे रकमें होती तो यहाँ से रकमें हम नीचे लेके आते, लेकिन अब रकम है नहीं तो नीचे ले आ नहीं सकते, नीचे रकम उतरेगी नहीं। अब क्या करना है, अब हमें 90 से इसको डिवाइड करना है, यानी कि 135 को यहाँ पे ले लेंगे हम लोग। अब देखो 90 का टेबल पढ़ना मुश्किल है, 9 का पढ़ लो, नौ दूनी अठारह और जीरो लगा दोगे तो 90 का हो जाएगा, 180 हो जाएगा, जो कि ज़्यादा हो जाएगा, तो एक बार ही जाएगा और 90 कम कितना बनेगा आपका, 90 बनेगा, 5 आएगा यहाँ पे और तेरह से नौ गए चार आएगा। फिर वही प्रोसेस, यहाँ पे रकम है नहीं तो यहाँ उतरेगा नहीं। अब क्या करेंगे, इस 45 से इसको यहाँ ला लेंगे, यही प्रोसेस बार बार करना है। 45 का टेबल दो बार पढ़ेंगे, 45 दूना 90 हो जाएगा, यहाँ पे पूरा का पूरा कट जाता है। किससे, 45 से, 45 से कट रहा है, इसलिए आपका जो एच सी एफ बनेगा 45 बनेगा, ना कि 2 1 1, ये नहीं बनेंगे। आपके एच सी एफ यहाँ पे बनेगा 45, लेकिन इसको पूरे प्रक्रम को हमको इस टाइप में शो करना है, जैसे कि जांच करते हैं, भाग करने के बाद जांच किया जाता है ना, वही है ये, ए भी वही है, ये यही चीज़ है। तो यहाँ देखो भाज जांच करते हैं हम लोग, 225 किससे डिवाइड किया है, 135 से। कितनी बार टेबल पड़ा है, भागफल कितना आया था एक, प्लस आगे क्या है आपका शेषफल है, शेषफल कितना बचता है 90। यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। दूसरा प्रोसेस में हमने 135 को डिवाइड किया है, किससे, भागफल कितना है आपका, भाजक कितना है 90 है, 90। एक बार ही टेबल पढ़ा गया है, एक आएगा। शेषफल आपका कितना आता है 45, तो यहाँ 45 आ जाएगा। अगले स्टेप में जाएंगे तो 90 को लिया है हमने, डिवाइड किया है, किससे डिवाइड किया है 45 से। टेबल कितनी बार पढ़ा गया आपकी बार, दो बार पढ़ा गया है, प्लस रिमाइंडर क्या आया, कुछ नहीं, जीरो आया, चाहे लिखो चाहे ना लिखो। इस प्रकार से यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। तो आपके एच सी एफ जो बन के आता है, जो निकलता है, वो 45 आता है। आशा है सवाल आपको समझ में आया होगा। तो बाकी के दो सवाल मैं आपके लिए एक और ये दो सवाल छोड़ देता हूँ, आप इसको निकालेंगे, नहीं निकलता है तो फिर बताएंगे। धन्यवाद।